नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों आज 18th मई 2022 है, दिन है वेंसडे और आज हमारे टेबल पर हैं पांच important topics. Twitter NSE 2021 glitch, फिर 5G spectrum पर डीसीसी का जो डिसीजन है उसको देखेंगे, फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने 5G के बारे में अपने कुछ व्यूज़ दिए हैं, कुछ फैक्ट्स शेयर किए हैं, and then we'll talk about tractor business. दोस्तों प्लीज़ मेक श्योर कि आप इस लेक्चर को दूसरे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। Do check out my motivational podcast Curiously Forever, ये सभी बड़े पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल हैं। Twitter, Elon Musk, I am sure आपको इस बारे में पता है कि एलोन मस्क ने ये कहा था, अभी ट्विटर को ख़रीद नहीं लिया है, उन्होंने कहा कि वो 44 बिलियन डॉलर में ट्विटर को ख़रीदने के लिए तैयार हैं। अब उन्होंने ये कहा है कि ट्विटर में जो फेक अकाउंट्स हैं, जो बॉट्स हैं, वो बहुत ही ज़्यादा हैं। उनका कहना यह है कि 50% जितना ऐसा बॉट हो सकता है या फिर फेक अकाउंट्स हो सकते हैं। तो उन्होंने ये कहा है कि ट्विटर को ये चीज़ प्रूव करनी पड़ेगी कि उनके पास जो ये जो फेक अकाउंट्स हैं वो 5% या फिर उससे कम है। अगर ये चीज़ वो प्रूव कर देते हैं तो फिर वो डील को आगे ले जाने के लिए तैयार हैं। एलोन मस्क और ट्विटर के जो चीफ है पराग अग्रवाल, तो उनके बीच में एक ऑनलाइन एक डिबेट हुई एक प्रकार की, you know they butted heads, यहाँ पर लिखा है बटेड, यानी कि एक दूसरे के साथ अपने सिर उन्होंने you know टकराए और एक प्रकार की आर्ग्यूमेंट होगी शायद। और ये बातें आ रही हैं कि एलोन मस्क को अब ख़रीदना नहीं है, ख़रीदना है तो बहुत ही कम पैसे में ख़रीदना है या फिर वो ख़रीदे ही नहीं। तो whatever it may take, means future में क्या होगा we don't know, लेकिन अभी ये लेटेस्ट अपडेट है। You can see कि कोई भी डील जो है ना वो ऐसा नहीं है वो कि ऐसे ही उन्होंने आज सोच लिया और twenty forty four billion dollars जो है वो उन्होंने दे दिया, नहीं, उसमें बहुत सारी चीज़ों को देखा जाता है। फिर पूरी इलोन मस्क की टीम जो है वो कितनी सारी चीज़ों को देखेगी और you know pros and cons देखे जाएंगे, और ये सारी चीज़ों के बाद फाइनल जो है वो डिसीजन लिया जाएगा। लेकिन ट्विटर के जो शेयर्स हैं वो ड्रॉप हुए, राइट, अगले दिन ये 8% गिरे थे। फिर न्यूयॉर्क की जो मार्केट ट्रेडिंग है, स्टॉक एक्सचेंज है, तो वहाँ पर 3.2% और ज़्यादा गिरे, तो ट्विटर के लिए ये थोड़ा नुकसान है। NSE 2021 glitch, I don't know if you remember this glitch, मुझे याद है ये ग्लिच और इसकी डेट भी आपको बता दूं, फरवरी 24 2021। तो ऐसा हुआ था कि स्टॉक मार्केट जो है एनएसई, ये 4 आवर्स के लिए हैंग हो गई, बंद हो गए थे, ट्रेड ही नहीं हो पा रहा था। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि एनएसई जो है वो सेबी के पास गई है और कहा है कि ये जो प्रॉब चल रही है, जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, तो इस इन्वेस्टिगेशन को अब ख़त्म कर देते हैं।
एनएसई की एक सब्सिडियरी है एनएसई क्लियरिंग लिमिटेड एनसीएल। तो ये जो एनसीएल है इसने भी सेबी के पास एक कंसेंट एप्लीकेशन फाइल किया। What is consent application? Consent application में ऐसा होता है, मैं ये पढ़ देता हूँ आपके लिए, then I will explain it to you. So consent is a way in which an entity facing investigation into alleged security market violations can settle a case with SEBI by paying a fee without admitting or denying wrongdoings. कि कुछ let's say हो गया तो आपको जो एक फ़ी पे करनी है वो सेबी को पे कर देंगे, because SEBI is market regulator, तो उसको आप फ़ी पे कर देंगे विदाउट एडमिटिंग और डिनाइंग रॉन्ग डूइंग्स। इसका मतलब ये है कि आप मान रहे हैं कि कुछ गलत हुआ था लेकिन आपने नहीं किया था। रॉन्ग डूइंग जो है उसको डिनाई नहीं कर सकते और आप एडमिट भी नहीं करें कि आपने किया। तो this is like a consent, right? तो ये एक सिस्टम है। अब सेबी और ये जो एनसीएल है दोनों ने 25-25 लाख रुपए सेबी को दे दिए हैं और सेबी जो है वो एनएसई और एनसीएल के पास से ये डिटेल्ड रिटन स्टेटमेंट मांगा है कि क्या-क्या चीज़ें हुई थी और अब रेमेडियल मेजर्स क्या है कि फ्यूचर में अगर ऐसा होगा तो क्या बैकअप सिस्टम है और कौन सी टेक्निकल चीज़ें आप देख रहे हैं एक्सेट्रा। और अभी जो टॉप एग्जीक्यूटिव्स हैं ना, तो टॉप एग्जीक्यूटिव्स के ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है कि आपने बैकअप और ये सारी चीज़ें थी तो फिर आपने उसका इस्तेमाल क्यों नहीं किया। अब एनएसई जो है उसका कहना यह है कि ये मुंबई की बात है, वहाँ पर कुछ रोड का काम चल रहा था, तो ये रोड कंस्ट्रक्शन के काम की वजह से इंटरनेट की जो लाइंस थी वो टूट गई और इसकी वजह से ये इश्यू हुआ था and things like that. Again उसकी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। What we can remember is कि इतने इंपॉर्टेंट नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है हमारी, उस दिन पता नहीं लोगों का कितना नुकसान हुआ होगा। I am not into stock market but I can only imagine कि चार मही-, चार घंटों तक ये स्टॉक मार्केट बंद थी। ऐसा जनरली हमें शायद अफ्रीका के कुछ देशों में देखने को मिले तो इट्स ओके, लेकिन मुंबई जैसा हमारा फाइनेंशियल कैपिटल तो इट इटसेल्फ इंडिकेट्स कि इंटरनेट कंपनी, फिर आपकी जो वहाँ की बीएमसी है स्टॉक एक्सचेंज, तो क्या इनके बीच में कोई तालमेल नहीं है कि किन के वायर्स कहाँ पर जा रहे हैं और कौन से वायर्स आप कट कर रहे हैं। जस्ट इमेजिन, ये बहुत सारे प्रश्न उठते हैं ना जब हम इसके बारे में सोचें कि हमारा इतना ग्लोबल शहर है मुंबई, राइट, ऐसा शहर में ऐसी चीज़ें होना तो this is like very shocking. SEBI issued a circular on twenty second March last year, 2021 की बात है, जब सेबी ने यह कहा कि अब ये जो डिजास्टर रिकवरी साइट्स हैं ये अप टू डेट होनी चाहिए और 45 मिनट्स तक का अगर डिस्ट्रप्शन है तो फिर आप स्विच ही कर लीजिए, you jump on to your recovery site, जो बैकअप प्लान है उसको एक्टिवेट कर दीजिए, इतने फोर फोर आवर्स राह देखने की ज़रूरत नहीं। तो सेबी ने भी रूल जो है वो थोड़ा चेंज कर दिया।
5G auction. Regular students you know कि डीओटी जो है, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, ये अपने रिकमेंडेशंस देता है किसको? डिजिटल कम्युनिकेशंस कमीशन को। और ये जो डीसीसी है ये फाइनल अपना जो भी रिकमेंडेशन है वो किसको देगा? ये देगा कैबिनेट को। फाइनल डिसीजन जो है वो कैबिनेट लेता है। Remember this, cabinet is the highest authority, executive authority in our country. Prime minister होते हैं और उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं उसमें, तो फाइनल डिसीजन तो कैबिनेट ही लेगी। 5G ऑक्शन की बात करें तो डिजिटल कम्युनिकेशंस कमीशन ने जो टेलीकॉम रेगुलेटर हैं, who is telecom regulator? TRAI, तो ट्राई ने जो रिकमेंडेशन दिए हैं बेस प्राइस को लेकर, तो इस चीज़ को डीसीसी ने माना है। और जो डीओटी है और जो इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री का कहना यह था कि थर्टी इयर्स के लिए ये एयरवेव्स हमें दी जाए। ट्राई ने कहा ट्वेंटी इयर्स के लिए, तो इसको लेकर भी हमने डिस्कशन की थी। तो उन सारी चीज़ों को सिर्फ यहाँ पर रिफ्रेश कर रहा हूँ, again not going into details, right, क्योंकि ये चीज़ें जो है ना, this is the reason why financial news analysis जो है वो आपको रेगुलरली देखने हैं। And you will notice this thing कि कई बार ऐसा होता है कि for whatever reason, right, work related reasons की वजह से कभी फाइनेंशियल न्यूज़ analysis नहीं भी uh, होते हैं। मीन्स क्या नहीं, इन द सेंस कि अगर मैं डिलीवर नहीं भी कर पाता हूँ तो दूसरे तीसरे दिन के अंदर मैं पेंडिंग लेक्चर्स दे देता हूँ, क्योंकि रेगुलरिटी नहीं है तो फिर चीज़ें समझ में नहीं आएगी। तो दिस इज़ द रीज़न, अगर आप नए हैं तो थोड़ा सब्र रखिए, थोड़ा थोड़े दिनों तक आपको इसको देखना पड़ेगा। This is not a video और सीरीज ऐसे नहीं है कि आपने एक वीडियो देखा और जज किया कि चलो मुझे ये पसंद है या नहीं। You have to give time to it. ये एक प्रकार की डेली डिस्कशन है। It's like a marathon, it's not a sprint कि तेरह बारह तेरह सेकंड में चीज़ें खत्म हो जाए, नहीं, ये तो सालों चलने वाली एक मैराथन है। तो डीसीसी जो है ये एक इंटर मिनिस्टीरियल पैनल है, टेलीकॉम सेक्रेटरी इसके चेयरमैन हैं, और जो ये स्पेक्ट्रम की वेव है तो इसके बारे में ये कहना है कि ये हमें 5G स्पेक्ट्रम ऑक्शन में नहीं रखनी चाहिए, इसको हमें उन ब्रॉडबैंड कंपनीज को देना चाहिए जो broadband from space service provide करना चाहते हैं। सरकार का प्लान ये है कि जून जुलाई तक 5G एयरवेव्स को रोल आउट करना चाहती है। अगस्त सितंबर में फर्स्ट 5G कॉल जो है वो टारगेट कर रही है सरकार। और इसी बात को कंटिन्यू करें तो आज के फाइनेंशियल अखबारों में हमें पढ़ने को मिलता है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने ये कहा है कि हमें जल्द से जल्द 5G सर्विसेज को रोल आउट करने की ज़रूरत है और इसमें जो भी चीज़ें करनी है वो सरकार और इंडस्ट्री को मिलकर इसको जल्द से जल्द रोल आउट करना चाहिए। ये हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, देश के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आने वाले पंद्रह सालों के अंदर 5G टेक्नोलॉजी की वजह से 450 बिलियन डॉलर का एडिशन होगा हमारी इकोनॉमी में।
और 2030 तक सरकार जो है वो 6G को भी रोल आउट करना चाहती है। तो पहले हम 5G roll out कर लें, उसके बाद ही 6G कर पाएंगे, isn't it? It's like step by step जाना है। तो जल्द से जल्द 5G हो, जल्द से जल्द ये अपने पीक पर पहुंचे, मैच्योर हो जाए और फिर वहाँ से हम 6G को लॉन्च करें। That's what we want. और फ्यूचर में जो ये टेक्नोलॉजीज़ हैं उनकी वजह से गवर्नेंस में एक ज़बरदस्त बदलाव आएगा, ईज़ ऑफ लिविंग इम्प्रूव होगा for sure, ease of business doing business जो है वो इम्प्रूव होगा। गवर्नेंस में तो ज़बरदस्त बदलाव आएगा। आज जो अभी भी ये जो बहुत पुराने तरीके से एक जो हमें कॉलोनियल हैंगओवर नज़र आ रहा है ना, मुझे लगता है कि 5G और 6G के आने के बाद ये कॉलोनियल हैंगओवर जो है उसका ट्रेंड धीरे धीरे ख़त्म करेगा अगर कोई, तो that will be technology. Tractor business के बारे में थोड़ी बातचीत कर लेते हैं। अप्रैल में ट्रैक्टर का जो सेल्स है वो काफ़ी अच्छा रहा। पिछले कई महीनों से ट्रैक्टर का सेल जो है वो डिक्लाइन में था, ये ट्रैक्टर बिक नहीं पा रहे थे। अब मैं अगर आपको पूछूं कि ट्रैक्टर अगर बिकने लगे हैं और ये जो you know अच्छी अच्छी खबर आ रही है कि ट्रैक्टर बिकने लगे, तो आप इससे क्या समझते हैं? मीन्स आप इकोनॉमी के ऊपर इसकी क्या इम्पैक्ट आएगी या फिर क्या चल रहा होगा? The basic reason is tractor कौन खरीदता है? ऑफिस जाने वाला व्यक्ति नहीं, ऑफकोर्स किसान खरीदता है। तो जब किसानों के पास पैसे आएंगे तभी किसान जो हैं वो फार्म इक्विपमेंट खरीदेंगे। तो अभी रबी की क्रॉप सीजन गई और कैश फ्लो काफ़ी अच्छा रहा, तो इसकी वजह से किसान जो हैं वो ट्रैक्टर्स खरीद रहे हैं। और अप्रैल का जो सेल है ये 41% ज़्यादा रहा compare to last year and you know year ago के पूरे मंथ्स को देखें। इनफैक्ट बेस्ट अभी तक का अप्रैल महीना था 2019, और अप्रैल इम्पोर्टेंट रहता है क्योंकि रबी की सीज़न के बाद आपने सामान बेच दिया, तो यही वो महीना है जब ट्रैक्टर का सेल जो है वो अच्छा रहता है। तो 66,700 ट्रैक्टर्स 2019 में ट्रैक्टर कंपनीज ने बेचे थे, और आज देखिए इस इस साल 2022 में 89,000 ट्रैक्टर्स जो हैं वो बेचे हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है वीट एक्सपोर्ट से, एमएससी एमएसपी से भी ज़्यादा जो प्राइस मिल रही थी मार्केट, ओपन मार्केट में किसानों को वीट की काफ़ी अच्छी प्राइस मिल रही थी, तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जो है वो किसानों ने कमाया। अब बैन की बात है तो दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन अभी तक जब तक चल रहा था एक्सपोर्ट्स एंड थिंग्स तो किसानों ने वीट में से काफ़ी अच्छे पैसे कमाए। दिस रिफ्लेक्ट्स कि अब रूरल इकोनॉमी के पास जो है वो पैसे जब आते हैं तो वो अर्बन एरिया के द्वारा बनाई गई चीज़ें हैं। जैसे कि आज मैंने एक लेक्चर भी बनाया था एफएमसीजी पर, तो एफएमसीजी प्रोडक्ट्स भी ज़्यादा खरीदेंगे, तो इट्स अ गुड थिंग। जब खेतीबाड़ी में पैसे जनरेट होते हैं तो ये पूरी हमारी इकोनॉमी को काफ़ी एक बड़ा बूस्ट देता है।
That's everything in today's discussion. Please make sure कि आप इस लेक्चर को दूसरे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। I'll see you soon with some more interesting topics. Uh, till then, stay curious. God bless you all. Jai Hind.